वेलकम टू दियाश्यमा शो दोस्तो इस वक्त हम कोरोना वाइरस की लड़ाई के किस मुकाम पे हैं मैं आपको एक उधारन से बताती हूँ उमीद करती हूँ कि आप समझेंगे Imagine करिए कि आप समंदर के किनारे खड़े हैं और आपको सामने से सुनामी आती दिख रही है आपको पता है कि अगर आप खड़े रहे तो आप खत्म हो जाएंगे जितना तेजा भाग सकते हैं आप भागेंगे क्योंकि आपके पास एक ही चांस है अपने आपको बचाने का तो दोस्तों बस ऐसा समझ लीजिए कि इस कोरणा से भी अपने देश को बचाने का हमारे पास बस यही चांस है मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सभी हमारी सरकार के आदिशों का पालन करिए लोगडाउन है तो घर पर बैठिए अब बताती हूँ कि क्या भारत भी कोरोना का एपी सेंटर बनेगा रिपोर्ट्स में ऐसा कहा जा रहा है कि ऐसी पॉसिबिलिटी है कि जिस तरह चाइना का वुहान और यूरोप का इटली इस घहतक वायरस का एपी सेंटर बना उसे तरह भारत भी इस वायरस का एपी सेंटर बन सकता है अभी तक ऐसा कोई संकेत नहीं जो ये बताए कि हमारे देश में कोरोना के केसिस की संख्या दुनिया के दूसरे देशों से अलग या कम होगी इटली और अमेरिका जैसे विक्सित देशों तक को इस वारस ने घुटने टेकने पर मचपूर कर दिया इन देशों के आकड़े अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे इन देशों में जहां अबादी हमारे देश के मुकाबले कम है मेडिकल फैसिलिटीज हम से बहतर है सरकार के पास रिसोर्सिज है पर इन सब के बावजूद हजारों में लोग संक्रमित है बस फर्क ये है कि जिन देशों की मैंने बात की उनकी तुलना में हम बस एक दो हफ़ते पीछे हैं आने वाले एक दो हफ़तों में हमें कोरोना वाइरस के मामलों की सुनामी देखने को मिल सकती है जैसा कि अभी इटली और स्पेन के साथ हो रहा है या फिर अतीत में चाइना के साथ हो चुका है इस वीडियो में मैं आपको हमारे देश की कोरोना वाइरस को लेकर क्या स्थिती है बताऊंगी बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक मेरी कोशिश रहती है कि मैं सिर्फ वेरिफाइड इन्फोरमेशन ही आप सभी के साथ शेयर करूँ जिस पे आप ट्रस्ट कर सकें तो ऐसी अपडेट्स के लिए आप मेरे चानल को भी सबस्क्राइब कर सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि भारत में कोरोना के दर्ज मामले इतने कम क्यों हैं इस बात में कोई दौराइ नहीं है कि अगर हम जादा लोगों को टेस्ट करेंगे तो जादा मामले सामने आएंगे लेकिन जहां तक under-testing की बात है तो ये दुनिया भर में हो रहा है और इस बात का शक जताया जा रहा है कि अगर आने वाले टाइम में जादा टेस्टिंग होगी तो भारत में कोरोना के मामलों की संक्या हजारों में जाएगी और हमें इसके लिए तयार रहना चाहिए हमें इस बात का एसास होना चाहिए कि इ यूरोप की तरह और श्टडीज में ये पाया गया है कि एक संक्रमित इंसान कम से कम बहुन को दो की सर्कार करता है तो यह चेंड डबल की स्पीड में मुल्टिप्लाइ होती जाती है हम ez चेंड को तोड़ना है इसलिए हमें कम से कम लोगे कॉंटाक्ट में आना है कर्फ्यू और लॉकडाउन को सीरियसली लेना है तो अब देखते हैं कि भारत में कोरोना के कितने मामले सामने आ सकते हैं mathematical model से जो estimate drive हो रहे हैं जो projections हैं कि ऐसे infections, diseases किस तरह फैलते हैं उनके according अमेरिको और UK की total population का 20% से लेकर 60% लोग इससे संक्रमित हो सकते हैं अगर हम इस अनुमान का lowest यानि की न्यूंतम आंकड़े अपने देश पे अपलाई करें ध्यान दे मैं यहां minimum percentage ले रही हूं तो भारत की 20% अबादी के इसके चपेट में आने का मतलब है 30 करोड लोगों का इसके चपेट में आना और अगर 5 में से 1 या फिर मान लो 10 में से 1 ही अगर गंभीर मामले भारत में हुए तो इसका मतलब हुआ 40 से 80 लाक लोग गंभीर रूप से बिमार हो सकते हैं यह वो लो सुविधाओं से last hospitals नहीं हैं इंडिया में सिर्फ 70,000 से 1 लाग तक ही ICU beds की facility है जो कि भारत जैसे अकारवले देश के लिए बहुत ही छोटी संक्या है and this is something really worrying हमारे पास इतना time भी नहीं है कि इस virus के खिलाफ कुछ permanent त्यारी करी जाए सिरफ 2 हफते है हमारे पास हमें वो सब करना है जो चीन ने किया जैसे कि temporary hospitals बनाना कुछ stadiums को temporary hospitals में convert करना जादा से जादा ventilators खरीदना जो हम नहीं कर सकते उसके बारे में बात नहीं करूंगे मेरा focus बस यहां उन चीजों पर है जो हम आने वाले अगले दो तिन हफतों में कर सकते हैं because the situation is what it is तो हम अपने घरों में लौक रहें संक्रमन की chain को ब्रेक कर रहें information अच्छी लगी हो तो चैनल को subscribe कीजिए आपको कोई सवाल हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल दे आशिमा शो पर मैसेज करके पूछ सकते हैं तो चलो अपना ध्यान रखे और मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में